हेलो फ्रेंड्स मैं हूं सीमा वेलकम बैक टू मैं चैनल आज हम बनाने वाले हैं एपल शेक जिसे बनाना बहुत ही आसान है पांच मिनट में बनकर यह तयार हो जाता है और यह बहुत ही रिफ्रेशिंग ड्रिंग है और इसमें भरपूर मात्रा में आयन और कैल्शियम है और बहुत सारा विटमिन है तो चलिए बनादना शुरू करते हैं इसके लिए मैंने यहाँ पर ले लिया है वन टेबल स्पून शुगर और एक एपल को मैंने अच्छे से धो कर पील करके कट करके लिया है और वन ग्लास चिल्ड मिल्क ले लिया है और यहाँ पर मैंने तीन से चार बादाम और हनी ले लिया है हनी आप अपने टेस्ट के अनुसार कम्या जादा ले सकते हैं मैंने इस माप के अनुसार वन टेबल स्पून हनी लिया है अब मैंने यहाँ पर एक मिक्सी का जार ले लिया है और उसमें मैंने कटे हुए एपल के टुकडे डाल दिये हैं और अब हम इसमें चिल्ड मिल्क एड़ कर रहे हैं अब हम इसमें बादाम एड़ कर रहे हैं और एड़ करेंगे वन टेबल स्पून शुगर शुगर भी आप इच्छा से कम्या जादा एड़ कर सकते हैं अगर आप जादा मीठा खाते हैं तो हमने यहाँ पर अब वन टेबल स्पून हनी एड़ कर दिया है अब हम इस मिक्सी के जार को कवर करके अच्छे से ब्लेंड करेंगे लगभग एड़ से दो मिनट तक हमें ब्लेंड करना है तो हमारा यह मिल्क शेक बन कर तयार है इसे सर्व करने के लिए हम सबसे पहले एक ग्लास में आइस क्यूब्स डाल देंगे यह बिल्कुल ऑप्शनल है क्योंकि हमने चिल्ल मिल्क लिया था अब हम इस मिक्स्चिर को ग्लास में ट्रांसफर कर रहे हैं और इसे हम हनी से घालिश कर लेंगे बच्चों के लिए आप हर्शी सिरप या चॉकलेट का कोई भी सिरप एड़ कर सकते हैं अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और मेरे चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए और नीचे लगेवे बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दीजे ताकि मेरी लेटेस्ट अपडेट आपको मेलती रहे अब इस एपल शेक को हम कुछ बादाम की कतरन डाल कर सर्व कर रहे हैं आप अपनी इच्छा अनुसार कोई और भी ड्राइफ रूट्स एड़ कर सकते हैं यह बिलकुल ऑप्शनल है यह ड्रिंक आप अगर मॉर्निंग में लेते हैं तो आप पूरा दिन तरोता जा रहते हैं तो इस ड्रिंक को आप ज़रू ट्राइ कीजिए इस एपल शेक को बना कर आप इंजोई कीजिए तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए गुड़ बाई कर दो आप जे लुड़ कर दिन से लो बना कर दो ईतले हैं